असलाम वालेकुम वेल्केम टू शाह ग्रूप एडूकेशनल चैलल और बेटा आज हमारे पास जो है सुदेंट्स हमने अपने क्लास नाइन में बेटा जो आपका यूरी नमबर टू है डैर इस रोल मॉडल बेटा उसका हमने पार्ट परन पढ़ना है पार्ट पर में पढ़ रहे शाह अबडूल बिटाई विस लविली कोड लालतीव यह जबोटीज वास अनोटेट सिंधी सूफी स्विप शॉलर, mystic, saint, and poet. He is considered as the greatest Muslim poet of the Sindhi language. Information about the life of Bittai was mostly being has mostly been collected from oral traditions. A renowned Pakistani scholar, educationist and writer of plays, dramas, and stories. Mr. Khalish Beg is said to have collected details about the early life of Shah Abdul Latif Bittai from some of the old people living at that time. These people had heard these facts from their fathers and grandfathers, some of whom had seen Shah Latif in person and had even spoken to him. कहरें कि Shah Abdul Latif Bittai जिनको प्यार से जो इनको फॉलोवर थे, उनको बोलते हैं, लालतीफ होते हैं, कहरें यह सिंधी सोफी, मतलब कि एक बज़रुग थे, और कहरें कि शायर भी थे, कहरें यह इनको ना सिंधी लेंग्विश का ग्रेटेस मुस्लिम पॉइट माना जाता है, और कहरें कि इनके बारे में जो इनफॉमिशन वगरा कलेक्ट हुई है, वो औरल ट्रडिशन मतलब कि मूँ जबानी, मतलब कि बस कहीं वा लिखा वा नहीं है, लेकि लोगों के जहांबे शाह अब्दुलतीफ रहा करते थे उसके सराउंडिंग में करें कि यह जो लोग थे ना दरसल इनके दो आबा वजदात थे यह वो लोग थे जो बकाइदा शाह अब्दुलतीफ भिटाई को परसनली जानते थे उनसे बाद भी करीवी थी ठीक आगे लिखावा है ए इसके स्कॉलर्स अबाउड लाल लटीफ आर गिवन भलो कि जो आप शाह अब्दुलतीफ बिटाई हैं इनके बारे में क्या बोलने हैं इनका उर्ट जो है जो भी लोग मनाते हैं और जो के सफर बिटा इस्लामी के लिए कर सेकंड मन है कि हजारों की तादाद में यहां पर पोर्टरी के बारे में इनकी लाइफ के बारे में और कह रहे हैं शाह अब्दुलतीफ बिटाई की जो जिंदकी के बारे में कुछ important points हैं वो हम नीचे discuss करते हैं तो मेरे बच्चों let's continue बिटा आगे बढ़ते हैं हम लोग क्या लिखाव है the first point is background and family Shah Latif's ancestral roots lay in Afghanistan some historians say that that Shah's father Sayyad Habib Shah migrated from Matyaru his ancestral home in Afghanistan to Bhaenpur in Sindh in order to gain gain spiritual contact with Bilawal a local pious man others say that that his ancestors migrated to Sindh from Hiraar Sindh was then a center of Muslim culture and Shah Latif and sister liked it so much that they decided to make it their home Shah Abdullatief की जो कहते हैं आवावजदात थे वो अवानिसान से थे basically कहरें कुछ लोगों का मानना यह है कि जो उनके वालिद साप थे ना सजिद हवीब शाप शाप थे कि वो मत्यारों से आयते हैं जो अवानिसान में जगा है और बो रहे हैं कि पिर आए कहा है थे बहन कूर मे और ताकि ना वहावए एक शक्स रहा करता था बिलावल नाम का उससे ना एक रूहानी वो दरसल उनके बारे में यह था कि बड़ा नेक शक्स था वो बड़ा एक रूहानी तरह के लोग थे वो तो कहरें हुआ कि कुछ लोगों का मानना यह है कि यह सिंद में ही थे लेकिन एक दूसरी जगा से ट्रेवल करके हम पर आये थे मतलब हिजरत करके आये थे कहरें उस वक्त ना सिंद दरसल मुस्लमानों का एक बगारा एक एक मुस्लिम कल्चर का एक गड़ था मतलब के तो कहरें कि जो उनके आबा उच्दा थे शाह अब लटीव को उन्होंने जिए अपनी बाकी की तमाम जिंदगी वहीं पर गुजारी थो शाह अब्रतीव का जो टाइ्ल था था ना वो बिटाए पड़ गया सेंट उव विछ आग्या टार दे mog Втор ना खको जो जाने आश्रा लुज चैनल के नान ुद्सूज प्रोगें आग्या थे ल क्का इति हमारे पास थे इस अड़ी लइफ डाँ ऐस एक टो सब और शारतीफ वास रेस्ट दूरिंग गोल्डन एज और सिंधी कल्चर इस फर्स तीचर वास अखुनून मुहम्मद भटी बट में ली वास सर्वजी प्रिडिड़ करें कि यह पैदा हुए थे 1689 बिटा जो हमारे पास अभी एर चल रहा है न 2000 में मतलब यह वाला है और विट चल लाता सिंधी कल्चर के जो पहरे टीचर थे वो थे अकुनूर मौहमद भटी लेकिन ज्यादा था था तारिय उन्हें खुछ अपने आप से महनत करके हासिल करी थी ठीक आएका लिखा है ओल्डों ही डिसीव लिटल फॉर्मल एज्यूशन दारी साल पॉइड ने काफी अच्छे हैं जानते थे वेरियस रेफरेंसे इंशाद रिसालों इंडिकेट एड़ इंड़ नौलज़ ऑगर्ण और अधीज इस पुएडिक इंक्लूड इंक्लूड पस्टवी और मौनाना जलारुदीन रूमी और शाह करीम स्वाम करें के बाकि इनको बड़ी अच्छी नौलज़ थी कुरान मजीद के बारे में और आधीस के बारे में और कहरें कि इनकी जो पूम अगरे में क्लेक्शन मौजूद था वो मौनाना जलारुदीन रूमी की मस्टवी और शेख करीम की पूम सी नहीं बड़ा लेक्स मूवाइगा लिख हमारे पास नेक्स करें कि शाह अब रतीफ की जो मतलब कि जो यंग जो यूद थी जो जवानी थी बड़ी संसिरिव थी कैरें जब वो एक चोटे बच्चे से थे ना तबीस ने पूर्टरी वगारा करना शुरू कर दी थी क्योंकि उनको उधरत के जो नजारे थे बड़ी उसे बड़ा लगा को गई तो कैरें के और तब तक ने फिर शादी नहीं होए को दिल धो रिलिजिन की चरफ और जड़ाएट कि उसाजरी नहीं है बार वह Never Do आफूद लीजेव लोजे आएगा या for God grew more and more to the extent that he found pleasure only in devotion As a result he spent most of his time in prayers and deep thinking. His spiritual power grew stronger with prayers and devotion so much so that people began to be attracted towards him and anyone who came to him was strongly impressed by his generalropol téc and his followers increase day by day. कैरें क्यूंके हुआ क्या कि वो एक हत तक भिटा आ इबाद den उसक्ता किया करते है कापी कंटीनीू और कहने हुआ क्या कि उनका ज्याद था टाइम फिर एक सोच में और अल्ला बारे के बारे में सोचना ये ख्याल करना उनको याद रखना और अबादत करना कहने हुआ क्या इसकी वैसे उनकी रुहानियत बढ़ती गई रुहानी ताकत बढ़ती गई और कहने कि लोग इन से अट्रेक्ट होना शुरू है, उनकी पॉजिटिविटी से और जो कोई इन से मिलने के लिया था बड़ा इंप्रेस होके जाता और कहने हुआ कि इनके फॉलोवर्स की तादात ना बढ़ती गई फिर क्या लिखावाए कहरें कि जहाँ पर जो मट्टी का टीरा था ना वहीं पर मतलब कि शाहँ अब रहा करते थे जहाँ पर वो एक उसकी खुबसूर्ती को उन्जाय करने के लिए वहाँ जाते वहाँ बैठके हम्दुस्णा करते लिखाए और किया करते थे और किया करते थे थे नाउ नेक्स वन इस बेटा डैथ और मेंबरेंस तो क्या लिखावा है ला लातीव जारी इन 1752 on the mound where he had lived he was buried on the same mound it is said that one day he ordered the musicians to play music they played continuously for three days when they stopped playing they found the poet dead a famous king of sultan ghulam shah kolodo was so devoted to him that he built a grand museum over his grave the doubly white dome of the shrine represents the purity and dignity of latif 1752 मेंगी बिटा death हुई है जहां जो और उसी मट्टी के ठीले पर जहां पर रहते थे कहरें के अच्छा यह बड़ी अजीव सी बात यहां लिखी वी है कहरें के लोगों का कहना यह भी है कि एक दिन उनने क्या कहा कि अपने जो musicians को music पिच्छाने के लिए कहा वो तीन दिन बखादय का एक मज़ार बनाया और कि हमके मतार के जो white एक गुंबध है ना वह दरसल इंकी purity वगरा को शो करता है ठीक आगे लिखा है कि- जीबोटिस कर्लेक्टिन इस पोईटरी और रिसालों आप अब्ललती video को बोलते हैं कि हरसाल जो इनके मानने वाले ना डिबोटीस वगरा उनका उड्स वगरा बनाते हैं जो कि चौदा सफर को होता है और तीम दिन दक चलता है नाओ नाओ नगे स्वन इस बिता के लिखावा निखावा निखाव है शाह लातीव पोईटरी शाह लातीव वह थे वह संसिटिव जेनल और काने सोल he also mentioned the recent city such as Istanbul and Samarkand and also talks about Sindhi Sindi sailors their navigation techniques and their watches as far as the Merabar coast Sri Lanka and the island of Java here is the translation of the one such verse अब लतीफ बड़े नरम दिल के बहुत नेक इंसान थे और कह रहें के वो एक सूफी भी दे मतलब के और कह रहें लतीफ का जो असल में मतलब होता है वो यह होता है फाइन होता है डेलेके टेंडर elegant light के रहें यह तमाम मतलब लतीफ के हैं लेकिन बोल रहें कि यह जो इनके उपर ना इनकी संबूल बगारा के बारे में लिखा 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 ठीक फिर लिखावा है कि यह जो है मतलब कि उनकी पोईट्री के बारे में लिखें कि यहां से आए, वहां से इस्टमूल गए, यहां गए और फिर आखर मुझे ने कहा कि सिंध के लिए दुआ करी, अल्लापाक से कि अल्लापाक जो मतलब कर सिंध है, उसको हमेशा एक खुश्ची का घ्यवरा बना दे, उसको मतलब के सब बहुत कुछ हता कर रिसको दौलत वगरा और कहने हैं, पूरी दुनिया को बहुत कुछ हता कर, ठीक अब इटास का मायबास आखरी प्रिग्राफ शेप्रे का के लिखावाई, इस बहुत के लिए लगए शेप्रे के लिए उसमें डाउडिक सब्सक्राइब और आपकी जवानों वे पिर प्रिए प्रिचिवल और जो प्रिचिवल और जो उसमें जवानों का प्यार वहाबत का के रहें इसलिए यह तमाम लोगों पर अप्दिके बले कि शाह अब रतीफ के इनको बड़े अच्छे से याद किया आता है उनकी पूट्री की वैसे उनकी सबक की वैसे हम उनको बड़े अच्छे लफ़ों में याद करते हैं थीक है नौब बड़े इस पेर एंड डीप थिंकिंग बड़े इसकांसरे ना नेक्स वन इस बिटा के इस इंदी लैंविश अमाउंड फॉल ऑफ सैन इस कॉल डैश के माउंड और सैन को क्या बोलते हैं बड़े सो शाबाश बाश बड़े इस इन लिविंग रोमेंटिस्टिक लाइफ शाह अब लोग जो उटते हैं काम किया वाफसी घरागस हो गए किरे इस तरह की लाइब गुजानने से वह क्या फील करते थे वह फील करते थे रेस्ट लाइब उनको सुकून नहीं था इस प्लाइफ में इस तरह कुसाणने से नेक्स वन इस बिटा शाह अब्दुरती फैदा कब हुए मेरे बच्चों तो बिटा गैस करो इन चार में ते कौन सा ऑप्शन ठीक है और करेक्ट डांसर ने से में बच्चों गुड जॉब बिटा फर दो जिनोंने सजी से पिक किया अच्छा भी आगे का लिखे है मेरे बच्चों माने पास नेक्स बने से क्या रहा है दनेम ओव शाह रतीज फादर वास करें शाह अब्दुरतीफ के वालिस साहब का नाम क्या था तो मेरे बच्चों इसकांसर बिट सब्सक्राइब करने के लिए तो इसका मतलब किया हो आप जो है एक चेंज सिकिंग परसॉन हो अगला है शाह लटीब वास सोफी स्कॉलर मिस्टिक सेंट पॉइट और सेंट पंजाब वरोचिस्टान नव्यफिक करें बताओ किसका बेटा तो मेरे बच्चों नभी एक लगाओ ना विटा लेट्स भूवाण तो सेक्षिंट बी कि हमाँ इस चैप्टर शेटेशन भी मगरा मी क्या आता है वह इंचा आपने क्या करना है कि यहां पर बीश बीश में जहां जहां पर मैं आपको आंसर कंप्रीट करवा दूँं आपको आंसर लिए लिए तो वह आ लिए पैदा हुए जो कि अफगानिस्तान ने विटा जो उनके अंसर से और शाह अब रती मतलब के बड़ी रूहां यह रहा गड़ा करते हैं जो लोग थे ना लोगों के लिए शायर भी थे और लोगों के बड़ी इज़त किया करते थे उनके स्किल्स वगारा कि वह से संग दूदा टीर और यह एंड आपने मदार पर ही मनाते हैं यह लोग 14 सफर पर और सेकिंड महीना जो इस्लामी के लेंडर है और करेंगे लोग बहुत सारे यहां गयादर होते हैं गाने गाते हैं तमूर बगारा पर नावने लिए अगला का लिए लिए ने अगला का सेवंटीन थाटीन में शादी की शादी हुई बीवी सादा बेगम से और करें लेकिन उसके बात क्या हुआ उनकी जो वाइप सी वह जल्दी उनकी डाथ हो गई और बच्चे होने से पहले ठीक अचा यह वाला सवार इतना कोई इंपॉरिंट भी नहीं यह तरी वाला लेकि किसी की गई और इस तरहां से क्यों क्लेक की गई तो बिड़ास कांसर का लिखाव है इंवर्मेशन अबारे में जो इन्फोमेशन वारा क्लेक की गई यह वो मूदबानी करी गई यह त्यूंकि लोग मतलब उसी वक्त किया करते थे उन्होंने कुछ दिखा नहीं था उनके पारे में जो लोग जिन से कला की गई यह उनके जो बगारा आवा उश्दात थे बाप दादा बगारा जो लोग थे वह उन्होंने खुद अपने सामने कुछ ने तो देखा वादा बात करी थी तो काफी अरसे पहले की बात है ना ना ने निक्स में इस शाह रतीफ कॉल दा फिट बोलते हैं और करें यहीं वजाए कि आज तक उनका जो नाम हो क्या है शाह अबदुरतीफ भिटाई यहां थी नेक्स का रहे पास वाइट शाह रतीफ नोट पैरी अगें आफर इस वाइफ के पाद शाह रतीफ नोट बारत है वीवी की डिएफ के पाद शाह रतीफ और ज्यादा ट्रेक्ट होता चला गया उनको बड़ी बेचानी सोती थी केरों को बड़ा मुश्किल लगता था एक नॉमल लाइफ गुजारने में आगे लिखा वह है वाइट पीपल बिकम शाह रतीफ फॉलवर के लोग जो थे शाह अब रतीफ के फॉलवर्स क्यों बने इसका अंसर है माने पास शाह रतीफ स्पेंट मुश्फ इस टाइम इस प्रेयर संडीप थिंकिंग इस स्पिरिच्व पावर ग्रीव स्ट्रॉवर्स क्या किया अपना ज्यारतर वक्त वह सोच में और अपने अबाद में गुजाते तो उनकी जो रूहानियत थी रूहानी त इसका आंसर क्या है शाह रतीफ लड़ पीसिंग क्वाइद ऑन इस बैंक आपना टाइम गुजारते तो अल्ला की शान शौकत बया मतब कि हम्दों साना किया करते थे और उनके लिए वर्स वगरा जोती है मतलब वो लिखा करते थे शेर उशारी किया करते थे फिर लिखे विटा मान पास कि शाह रतीफ को सुछा नहीं तो आपने के शाह रतीफ के शाह रतीफ को प्यार का मैसेज है और वो लोगों में भाईचारा और इक्वार्टी वगरार बें मांते थे और कि करें कि यही उनके मताबिक हमाई लाग का मकसल है अगला है राइड फ्यू सेंटेंसे अबाउड शाह को लोड़ो वह सो डिबॉर्ट अच्छा मानने वाला था वो बोलने कि उसने का किया उसने के लिए अपना पूरा एक मजार के दौर बनाया के रहेंगे जो उनके मजार की जो वाइट कदर रहें अदर असल वो प्रेसंट करता है इंकी प्योरीटी को इंकी डिगनिटी को रिप्रेसंट करता है ना अब अगला है हमारे वाट दस शाह रादीज पोईट्री एंड वर्ट आस करेंगे इनका जो जो पोईट्री वगारा थी ना वो हमें के स्किल्स के बारे में इस तरह बताते हैं वो पंडेसंट को आइडिया होता है कि इनकी अरभिक और पर्श्य के काफी अच्छी थी और उनको काफी काफी गहरी नॉलजज थी कुरान की और अहादीश की कहरेंगे आसान उसके साथ करेंगे जो पोजिती ना वह यह असान लफदों में लिखा करते थे ताकि हर को इसको समझ सकें नेक्स है वाद आदीश की मैसेज इन दुरू आपको इसको मानने से करता है तो क्या लिखा वाए शारतीश की मैसेजित इस वर्सेज इस एक्सेप्टेबल त it is the same message which has been conveyed to us through the our prophets and holy books the this message is actually what we have learned through our through our religion message is what is the message that we are done with the questions of chapter number two we are going to read the exact chapter writing mention हुआ है लेकिन आपको डारे के बतारो बैटा पहले प्राइग्राफ में क्या लिखा वा है कि हमारे पास कहरें कि यह काफी पुरानी जगा है मांट देड जिदे के लिखा वाई ठीके ना और कहने कि यह ना सिंद में था यह सिंद में जगा है 27 किलो मीटर से लाड़काना से के राइट साइट पर कहने कि यह दुनिया की कदीम तरीं सिविलाइशन जो हमारे बास मौझूद है उनमें से एक है और कहने कि यह 26,000 बीसी तक्रीवन तब बनाएगा था जो चीज़ें वगरा मिली है उसके मताबिक और कहने कि यह बहुत बड़ी सैटलमें यहां मौझू आएगा लिखा है कि रहे हमकों नहीं बता कि मौझू का क्या हुआ कैसा हुआ है लेकि कि नाइंटीन ट्विट्टू में जब यहां पर रहना वाज़ें लोग थे ना वहां पर एक शक्स था चुके बिटा जाहिर से बात अंग्रिजों की यहां हुक्मत थी सौर जान मारश पूरा कुछ ना कुछ दफ़ान है उसने लोगों को बोला कि यहां पर ना खुदाई करना शिरू करो तो उन्हों ने लोगों किया किया देस चाड़े डिगिंग और उसके बाद बिटा क्या हुआ कि उनको पूरा पूरा एक शहर नर्याफ्ट हो गया पुराना कदीम शहर फिर लिखा वे भाई कि लोग खुदते गए और चीज़ें आते गई आते गई अपादे गई यहां तकी है पूरे-पूरे घर के स्ट्रॉक्चर आ गए रोड बने वे आ गए और कहरें कि बकाईदा उनको कैने लोग देखते हैं हैरत भी होती कि उनको लगा कि हमको तो अमीर लोगों को घरें तो सर्वेंट क्वाटर अलग से बनावाए करें ड्रेंस वगरा मौजूद थे और कि वगदा एक रोड़ वगरा था जो कि वगदा एक जिस साना से जा रहा था ना तो वो उन बिल्डिंग्स का स्ट्रॉक्चर देख देख के आडिया लगा रहे थे कि ये दुकान है ये घरे क्या इस तरह से फिर बोल रहे हैं कि यहां की जो लोग के यकीजन वो बड़े बहतरीन ताचित वगरा हुआ करते होगे क्योंकि इनके लोकेशन से बहुत करीब रिया सिंथा करें समंदर बड़ा करीब था इनके साइर सी बात है फिर बोलने कि जो कंट्री ये ना वो यकीजन यहां के बड़ी जरखेज होगी क्योंकि यहां पर कॉटन वगरा उगा करते ही कॉटन गरीव थे हैं और कहने फार्मर्स जो यहां के थे वो अपने साथ भेड़ बकरी बगरा रखा करते हैं कर्डल बगरा के तौर पर और क्राफ्ट्ट्पेंस बड़े होते जो कि क्या करते हैं फृआ करते हैं वो जो कि क्या करते हैं गल्ड से सोगन चांदी और मारबल पासहां घैड़ काफी अर्से तक इन लोगों की वाई से तबाव हुए हैं किया कोई हमला हुआ किसी नहीं जो कह रहे हमें हिस्टी में पता नहीं कि यह लोग पहुंख थे एंड विया ड़न विद इस लेक्चर एंड मेरे बचो आई डू हो कि आप लोगों को प्रॉपरली समझ माच चुका होगा बेड़ा कोई भी कोश् का लगे के बड़ा अस्सलाम अलेकुम